पूरा डेंशन एक बार रिविजन हो रहा है भई मैंने कहा उसने एसे बैवार किया मानू जिसे वो राजा हो क्या लगाना है उसने वैवार किया तो ही बैवार किया तो ही बैवार करता है मानू जिसे वो राजा हो तो इसमें भी आपको वरी लगाना है यह कालपनिक सेंटेंस के लिए किसके लिए नेक्स्ट मुश्किल से उसने दो वाग की बोले कि उसका समय ओवर हो गया जब तक आप बोलोगे नहीं आप नहीं सीखोगे अंटिल अनलेस यू स्पीक यू नॉट लर्न जब तक आप दूसरों की मदद नहीं करोगे इश्वर आपकी मदद नहीं करेगा अंटिल अनलेस यू है पदर गॉड विल नॉट खैल्प यू आरी बासों में नेक्स्ट यदि आप सुनोगे तो आपको समझ में आएगा इस यू लिसन यू विल अड़स्टाइड आरी बासों में नेक्स्ट यदि पी वो मेरा दोस्त है लेकिन वो मेरी मदद नहीं करता है अल्दो ही इस माइ फ्रेंड याट ही ड़संट हैल्प मी नो सुनर उसने दो सेंटेस बोले ही नहीं थे कि टाइम ओबर हो गया याद रखने वाली बात नो सुनर के साथ दैन ऑल्दो के साथ याट और हाडली है के साथ याद रखोगे पकका पकका चलो आगे ले चलता हूँ रवी भी उतना ही उचा है जितना की किशन रवी इस अस ताल अस किशन इसका concept क्या है कि भोले सर्फ इसके बीच में adjective लाए क्या लगता है जोसे मैं नहीं कहा जितना लंबा उतना तो as tall as जितना महंगा उतना तो as costly as जितना अच्छा उतना तो as रवी भी उतना ही अच्छा जितना की सोहन रवी is as good as sohouse रवी is as good as sohouse यह पैन उतना ही महंगा जितना की वह पैन. और अगर नेगेटिव है, यह पैन उतना महंगा नहीं जितना की वह पैन तो, इस पैन इस नौट सो पॉस्ली एस दाइट पैन. Are you getting? पका. Next, जब तक आप सुनोगे आपको समझ में आएगा. As long as you listen, you will understand. और जब तक आप नहीं सुनोगे आपको समझ में नहीं आएगा. Until unless you listen, you will not understand. As long as इसको नेगेटिव कर देते हैं, तो until unless में बन जाते हैं याद रखना. ऐसे ही मैंने कहा, जहां तक मैं जानता हूं, रवी ऐसा नहीं कर सकता. As for us, I know, रवी cannot do this. जहां तक हम राजनीती की बात करें, तो राजनीती बहुत ही डिर्टी गेम है. As for us, politics concern, it's very dirty game. As for us, we talk about politics, it's very dirty game. मैं English के साथ साथ French भी पढ़ा सकता हूं. I can teach French as well as English. As well as English बात में जाएगा. I can teach French as well as English. Next, जो ही वह अंदर आया, सभी खड़े हो गए. As soon as he came in, everybody stood up. Next, इतना ही नहीं. अब ये भाई negative meaning में आता है. जिसे मैंने कहा, ये पानी इतना गर्म है कि आप पी नहीं सकते हैं. रभी इतना बिमार हैं कि वह आ नहीं सकता. ये watch इतनी महेंगी है कि मैं नहीं खरीच सकता. तो एसी चीए जो बहुत ज़्यादा है और इतनी ज़्यादा है कि उसको हम handle नहीं कर सकते. तो एसी situation में two के बाद में आप लगाओगे adjective. क्या लगाओगे? और ये वाले two के बाद में वाब लगाओगे. जैसे मैंने कहा ये पैन इतना महेंगा है कि मैं नहीं घरी सकता. तो डीस पैन is too costly to buy. बस इतनी में खतम हो गया है. मैंने कहा चाय इतनी गर्म है कि मैं पी नहीं सकता. तो टी इस too hot to take. रभी इतना बीमार है कि वो यहां नहीं आ सकता. रभी इस too weak तो जब भी ऐसा हो जहां पर कोई चीज ज़्यादा है और उसको एंडल नहीं कर पा रहे हैं तो वहाँ पर टू-टू-कॉप्योग होता है टी डबलो के साथ में एड्जेक्टिव और इसके साथ में वॉप आरी बासोन में आरी बासोन में जिसे वेदर बहुत ज़्यादा ग इतना गर्म कि आप आरी जा सकते हैं तो वैदर इस तू हाथ तो गो ऑउटसाइब यह समझने वाला यह समझने वाला इसलिए क्योंकि आपको यह देखना है कि वह सो दाट इसके बाद भी यहाद पर क्या लगेगा एड्जेक्टिव क्या लगेगा अब आपको दो सेंट दिये जाएंगे एक सेंटेंस इस तरीके से और एक सेंटेंस इस तरीके से और इसको जोडना रहेगा इदेख इदर मैने का कुछीन पेपो दे कुछीन पेपो इस बेरी एजी केसा है कुछीन पेपर बताइए है यू चैन तरी यू कैन तो आपको आपके टीचर्स ने स्कूल में सिखाया होगा कि वेरी की जगर क्या लगा दो और दोनों सेंटेस की बीच में क्या लगा दो तो आंसर बनेगा तो कुष्टिन पेपर is so easy that you can solve it easily. Are you getting? Yes, sir. ऐसे ही, रवी is very intelligent, he can solve any puzzle. तो रवी is so intelligent that he can solve any puzzle. आ रही के बाद सौंज में? कही ने कही, so that और to to दोनों एक जैसे हैं, लेकिन ये negative meaning में होता है और ये positive meaning में होता है, affirmative meaning में होता है, कुछ समझ में आ रहा है? Yes, sir. नहीं आ रहा है? अगला example देता हूँ, ध्यान देना. आपने कहा, for example, एक लड़का वहाँ खड़ा है, आपने कहा, वो लड़का इतना बहाद्दूर है, इतना बोल्ड है कि वो किसी से भी बात्चित कर सकता है confidently. तो यहाँ पर मुझे बताईए, इसमें बनेगा कि उपरवाले में? अच्छी quality है. So the boy is so bold, so brave that he can talk with anyone confidently, the boy is so bold, the boy is so brave that he can talk with anyone confidently. इतना कि वो किसी से भी confidently बात कर सकता है. Are you getting? Rina इतनी creative है, Rina इतनी creative है कि वो कुछ भी बात कर सकती है. मदा आए? Rina is so creative that she can do anything. Rina is so creative that she can do anything. अंग्रे जी इतनी सरल भाशा है कि इसको कोई भी सेख सकता है. English is so easy language that anybody can learn it. Anybody can learn it. कोई भी इसको सेख सकता है. Are you getting? Are you getting? Yes, sir. Do you think English is an easy language? Yes, sir. Really? Yes, sir. याद रखना, you are the student of Persona Institute and it is sad that the students who are from Persona, they are brilliant one. Are you? Yes, sir. Really? Yes, sir. Do you États- gece क sé hellण भी प्याद एंऑवार्ची उँज defending the